मेन तो जो हीरो हैं आप हैं हमारे, हम तो साथ एंजॉय भी कर रहे हैं और पाकिस्तान की खिदमत भी कर रहे हैं।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट नताशा रहमान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम Safe City Special। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Pakistan Cricket के खिलाड़ी जो ना सिर्फ अपने फास्ट बॉलिंग की वजह से पहचाने जाते हैं बल्कि अपने कद की वजह से भी पहचाने जाते हैं, और वो हैं Muhammad Irfan. अस्सलाम वालेकुम Irfan, कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, वालेकुम सलाम।
मुझे सबसे पहले ये बताइएगा कि Cricket का सफ़र कैसे शुरू हुआ था आपका?
असल में मेन वही जो हमारी गली कूचे वाली Cricket है वहाँ से मैंने स्टार्ट किया है। उसके बाद स्कूल Cricket खेला हूँ। तो हमारा एक छोटा सा कस्बा है गग्गो मंडी, बुरेवाला, दोनों पास पास ही हैं, तो वहाँ मैंने काफ़ी मेहनत की है और उसके साथ मैं अपनी जॉब भी साथ करता हूँ शुरू में।
जॉब मुझे ये बताइएगा कौन सी जॉब करते थे और क्या मंथली आपको मिलता था, पेड करते थे वो लोग, क्या था जॉब के हवाले से थोड़ा सा बता दीजिएगा।
असल में जैसे मैंने Cricket स्टार्ट किया, क्योंकि आप घर से इतने पैसे नहीं ले सकते, हमारा घर पीछे इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे, नॉर्मल थे, तो एक वैसे भी मैटर करने के बाद आप इतने पैसे घर से लेते हैं तो खुद शर्म आ रही थी, यार मैं जब भी आता हूँ तो घर से पैसे मांगता हूँ और साथ Cricket भी अपनी शौक़ था शुरू से। तो साथ मैंने फिर जॉब भी स्टार्ट किया। वो हमारे उधर ही गांव के पास ही प्लास्टिक पीवीसी पाइप फैक्ट्री है, तो उसी में मैंने काम करता था। उसमें दिन को ड्यूटी करता था, जब बीच में छुट्टी आती थी तो उस टाइम Cricket खेलता, जहाँ ज़्यादा कोशिश करता अगर मेरा मैचेस वगैरह आते थे तो चेंज करके अपनी ड्यूटी नाइट ड्यूटी करता, सुबह मैच खेलता था।
अच्छा, तो वो आपको कितना पेड करते थे दिन का?
हाँ, वो तो अभी बताऊंगा तो सारे हैरान हो जाएंगे।
<laughs>
उस टाइम मैं तकरीबन तेरह सौ रुपये में भर्ती हुआ था। मंथली तकरीबन पैंतीस चालीस रुपये दिहाड़ी बनती है, एक दिन के बनते हैं।
<laughs> सही। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि Cricket में आप आए तो ख़ानदान वालों ने कुछ कहा था कि ऐसे नहीं है, आपने Cricket में नहीं जाना, डॉक्टर बनना है? क्योंकि अक्सर पेरेंट्स का होता है कि आपने डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, तो पेरेंट्स ने कोई रोक टोक नहीं की कि आप Cricket की तरफ क्यों आ रहे हैं?
नहीं, फैमिली की तरफ से रोक नहीं थी, लेकिन हर एक जो वालदैन है उनकी ख्वाहिश होती है कि हमारा बेटा जो है बच्चा बड़ा होके कोई पढ़े लिखे कोई बड़ी जॉब पे जाए, लेकिन क्या क्या दूसरा नोट कर सकते हैं उसमें आपकी एक्टिविटी देख के फिर घर वालों ने भी नहीं कहा कि ज़्यादा पढ़ो। बड़ी मुश्किल से मैट्रिक किया, मैट्रिक के बाद खेलता रहा हूँ, साथ जॉब भी करता रहा हूँ, तो उसका सिला फिर आज मिला है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज आपके सामने बैठा हूँ।
अच्छा, तो Pakistan Cricket टीम में शामिल होने का चांस आपको कैसे मिला था?
उसमें बहुत इस यही समझ लें कि काफ़ी देर से मुझे मिला। जब मेरा डेब्यू तो ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन ईयर का था मैं जब मेरा डेब्यू हुआ, क्योंकि गग्गो मंडी कस्बा छोटा होने की वजह से मैं परफॉर्म काफ़ी उधर कर रहा था, तो लेकिन कोई देख नहीं रहा था। वो एक पंजाबी की मिसाल है कि जंगल में मोज मोर नाचता किसने देखा है, तो मैं उधर परफॉर्म कर रहा था।
<laughs> मोर नाश्ता।
मेन जो हमारी Cricket की मार्केट है, देखें आप ज़्यादा Lahore, कराची, इस्लामाबाद खेलते हैं तो आप सामने आ जाते हैं, क्योंकि कहीं भी आप क्लब में मैच खेल रहे होते हैं साथ आपके दो तीन प्लेयर टेस्ट प्लेयर या फर्स्ट क्लास प्लेयर खेल रहे होते हैं, तो आगे जाके बात करते हैं। तो वहाँ किसी ने आकिब जावेद और आमिर सुहेल को किसी ने बताया था कि इस तरह के लंबी Height वाला लड़का है तो कब पाकिस्तान टीम में आ रहा है। तो उन्होंने कहा यार हमें तो नहीं पता इतनी Height वाला बंदा ना अभी तक हमने लड़का देखा है। तो फिर उन्होंने मेरा कोच है नदीम इकबाल, उनको लेके फ़ोन किया, मुझे यहाँ अकेडमी बुलाया। तो वहाँ पे आके मैंने बॉलिंग की है। तो इन्होंने फिर मुझे टास्क दिया था दो वीक का कि आप यहाँ रह के ट्रेनिंग करो, अगर आप वन थर्टी प्लस बॉल करते हो तो हम आपको कंटिन्यू करेंगे, आप इधर ही ट्रेनिंग करना, इसके साथ फिर आपको जो सहूलत होगी हम आपको देंगे।
ठीक।
तो उसमें मुझे भी शौक़ था Cricket का। एक आप क्या मार्केट में जब आते हैं तो फिर आपको और ज़्यादा शौक़ हो तो
बिल्कुल शौक ज़्यादा हो जाता है कि फेम मिल रहा है और आपने आगे जाना है।
जी, तो उसमें फिर मैं एन सी ए अकेडमी में आके ट्रेनिंग की। मेरे ट्रेनर थे पर्सनल जो साथ मुझे शुरू से कैरी कर रहे हैं, सबूर अहमद, उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया है। तो साथ ट्रेनिंग करता रहा। तो मुझे अभी तक याद है कि जो मैंने वन थर्टी प्लस बॉल किया था वो फुल टॉस बॉल था।
फुल टास्क बोलता।
तो उसकी वजह से फिर मुझे उन्होंने कहा आप और एक दो वीक के लिए मेहनत करें तो हम आपको देखेंगे। तो वो मैंने अपनी साथ मेहनत की एन सी ए में। तो उसके साथ दूसरा वसीम भाई और इनके साथ टिप्स भी लेता रहा, इनकी वीडियो देखता था, विक्की भाई की देखता था, मतलब किस तरह यही हमारे उस टाइम के स्टार थे।
अच्छा सबसे फेवरेट प्लेयर आपकी कौन है Pakistani Cricket टीम में?
Pakistan Cricket टीम में तो नहीं, जब मैंने Cricket
किसको देख के आपको शौक पैदा हुआ था कि, कि Cricket में आना है आपने?
जो मैं हमारे मेन है जो उस टाइम 92 का वर्ल्ड कप जीतने के बाद खान साहब को बहुत फॉलो करता था, इमरान खान साहब, क्योंकि जिस तरह उन्होंने एक छोटी टीम को लेके वर्ल्ड कप जीत के आए थे वहाँ से, तो उसके बाद मेरा एक्शन होने की वजह से, लेफ्टी होने की वजह से ज़्यादा मैं फॉलो करता था वसीम अकरम को।
हाँ। वसीम अकरम को।
तो सेम कोई इधर उधर लड़के देखते भी हैं मेरा एक्शन जो पहली दफ़ा देखता है तो ज़्यादा मुझे यही कहते हैं कि तुम्हारा एक्शन जो वसीम भाई की तरह है तो आप उसकी कॉपी करते हो। मैं कॉपी नहीं करता, लेकिन मैं उनकी वीडियो बहुत देखता हूँ, तो उनसे काफ़ी कुछ मैंने सीखा भी है, तो जिससे मुझे बहुत चीज़ें मिलती हैं सीखने को।
सीखने को मिलता है आपको। अच्छा एक और बात बताइएगा कि आपने बहुत सारे कप्तान के अंदर अंडर में काम किया हुआ है तो कौन सा ऐसा कप्तान है जो आपको पसंद है और जिसने आपको ओब्लाइज किया हो आपकी गलतियों को दुरुस्त करने की कोशिश की हो?
नहीं, कैप्टन तो सारे अच्छे होते हैं, लेकिन एक होता है कि एक कोई अग्रेसिव कैप्टन होता है, एक कूल माइंड होता है कि उसको पता होता है यार इससे मैंने किस तरह काम लेना।
हम्म हम्म। किस तरह से काम लेना है?
शाहिद भाई की कप्तानी में मैं अकेला, वो भी जब ग्राउंड में होते हैं तो वेरी गुड है कि मतलब अगले बंदे को कहते हैं कि आपका ये बॉल है, आपने इस तरफ ज़्यादा मेहनत करनी है, बाकी जो कुछ हो जाए कोई मसला नहीं है। उसके बाद मैं सबसे ज़्यादा जो Cricket खेला मिसो भाई की कप्तानी में खेला हूँ।
तो उन्होंने भी सबसे पहले मुझे यही बताना होता था, इरफान ये पहले ओवर तुमने करने हैं, हमें पहले दो तीन ओवर में आउट चाहिए, रन की तुम फिक्र ना करो।
फ़िक्र ना करो।
जैसे ही ये कॉन्फिडेंस कप्तान देता है तो कोई Bowler नहीं चाह रहा होता कि मुझे रन ज़्यादा पड़े। तो एक कॉन्फिडेंस आपको जब आ जाए किसी चीज़ पे तो आप कोशिश करते हैं कि जो मुझे टास्क दिया गया है मैं उस पर पूरा उतरूँ। तो देखा होगा आपने, मैं जितने मैच खेला हूँ इंटरनेशनल में, तो मैंने पहले दूसरे ओवर में या तीसरे ओवर में टीम को बहुत ज़्यादा ब्रेक थ्रू दिए हैं, तो जिससे कप्तान में भी कॉन्फिडेंस में इजाफा होता है और मेरे पे भी जो बोझ कम होता था।
अच्छा, आपकी Height माशाअल्लाह काफ़ी ज़्यादा है, तो आपकी Height कभी प्रॉब्लम नहीं की आपके प्रोफेशनल Life में?
नहीं, असल में इस Height लंबी होने की वजह से डरते तो सारे ही हैं, जिधर जाऊँ सबसे पहले डरते हैं।
कोई डरता है आपसे? <laughs> आपकी Height की वजह से डरते होंगे ना?
Height की वजह से बॉलिंग में भी डरते हैं सारे, क्योंकि अगर आप किसी भी जगह जाएं कोई चीज़ का फ़ायदा उसका थोड़ा नुकसान भी होता है।
<laughs>
अगर Cricket में देखें तो मुझे उसका बहुत फ़ायदा है, मुझे एक्स्ट्रा बाउंस ही इसमें मिलता है, दूसरे बैट्समैन मुझसे डरते हैं थोड़ा। तो अगर रियली Life में देखें तो मुझे चीज़ें इस तरह की नहीं मिलती जो मुझे पसंद होती हैं। शूज़ लगा लें आप, जीन्स लगा लें, टी शर्ट लगा, तो उसकी वजह से लेंथ का मसला आ जाता है, तो उसकी वजह से फिर स्पेशल हर चीज़ बनानी पड़ती है, वो भी थोड़ा मसला होता है।
Height का इशू आ जाता <laughs> मतलब आप अपनी चीज़ें स्पेशल बनवाते हैं।
जी, स्पेशल बनानी पड़ती हैं। यही समझ लें कि पूरे पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया में नहीं इस तरह की चीज़ें मिलती।
<laughs> ये तो काफ़ी मुश्किल काम होता है वैसे। अच्छा, अभी बाबर आज़म रिसेंटली उन्होंने एज़ अ कप्तान जॉइन किया है पाकिस्तानी टीम को, तो आप कैसा देख रहे हैं इसको? बाबर आज़म टीम को आगे लेके चल पाएँगे?
नहीं, लाजमन उसको चांस देना चाहिए। मैं अभी ऑस्ट्रेलिया उनकी कप्तानी में टी ट्वेंटी खेल के आ रहा हूँ, तो काफ़ी कुछ सीखने को है। अभी तो उनका पहला टूर था, आ, कप्तानी के लिए अच्छा लेके चला पूरी टीम को। थोड़ा मुश्किल हुआ कि हम मैच नहीं जीत सके, लेकिन मेहनत लड़कों ने बहुत ज़्यादा की थी। तो ऑस्ट्रेलिया में थोड़ा मुश्किल होता है जाके बैट्समैनों को भी बॉलरों को भी थोड़ा एडजस्ट होने में उनकी कंडीशन में टाइम लगता है। तो मेन यही है कि बाबर आया अभी टी ट्वेंटी का कैप्टन बना था, उसको टाइम देना चाहिए, क्योंकि जिस तरह आप खेलेंगे और साथ कप्तानी करेंगे टीम की तो आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी और जो उसके सीनियर उसको बैकअप करेंगे तो और उसको कॉन्फिडेंस आएगा।
अच्छा, आपको क्यों कप्तानी का शौक़ पैदा नहीं हुआ या आपके दिल में है, ख्वाहिश है कोई कि आप कप्तानी करें Pakistani Cricket टीम की?
नहीं, ख्वाहिश तो हर एक की होती है, लेकिन अगर आप देखें तो ओवरऑल जो हमारी हिस्ट्री है उसमें वकार भाई और वसीम भाई के अलावा बहुत कम Fast Bowler जो होते हैं कप्तानी की तरफ आते हैं, ज़्यादा बैट्समैन या कीपर होते हैं, क्योंकि Fast Bowler का शोबा इस तरह का है कि कंटिन्यू आप बहुत ज़्यादा लंबी Cricket नहीं खेल सकते। कभी आप खेल रहे हैं इस तरह की कंडीशन में खेल रहे हैं, आप अनफिट हो जाते हैं, बाहर हो जाते हैं। क्यों मेन टीम को वो बंदा चाहिए होता है जो मतलब कि ज़्यादा कंटिन्यू Cricket को आप लेके चले। Fast Bowler का पता नहीं होता कब आप बॉलिंग करते हैं अनफिट हो जाए, तो उसकी वजह से थोड़ा पीछे हूँ मैं।
लेके चल सके। कब? पीछे हो गए हैं, ठीक है। अच्छा, एक और बात ये बताइएगा कि Pakistani Cricket में मुस्तकिल मिजाजी क्यों नहीं है?
असल में थोड़ा हमें हमारा जो कल्चर इस तरह का है कि डोमेस्टिक Cricket में हमारे वो हमें बहुत सारी चीज़ें जो हमें पीछे ले जाती है। अगर आप इंटरनेशनल Cricket में आते हैं तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जो हमारी डोमेस्टिक Cricket है उसमें थोड़ा फ़र्क था। अभी जो सिस्टम चेंज हुआ है इससे काफ़ी कुछ सीखने को मिला है। इसमें लड़कों में और ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा, क्योंकि थोड़ा बहुत अगर देखें आप इंटरनेशनल और डोमेस्टिक Cricket में थोड़ा फ़र्क हो तो लड़कों में कॉन्फिडेंस रहता है, तो पता होता है ये चीज़ है, यही मैंने अप्लाई करना। जैसे ही आप अपनी डोमेस्टिक Cricket से इंटरनेशनल Cricket में तो उसमें गैप बहुत बड़ा है, तो उस चीज़ को हमें कम करके तो इस वजह से प्लेयरों में थोड़ा होता है, शुरू में जाते हैं थोड़ा प्रेशर होता है, नर्वस होते हैं कि पहला मैच है हमारा, तो ये काफ़ी चीज़ें बीच में आए जिसके बाद परफॉर्म नहीं कर सके। उसके बाद फिर अगर तीन चार मैचों के बाद देखें वो इजीली अच्छा परफॉर्म करते हैं प्लेयर।
अच्छा, ये बताइएगा, लंबे कद का कभी फ़ायदा हुआ है आपको?
फ़ायदा तो हर जगह होता है, Cricket में तो बहुत फ़ायदा है, लेकिन इसके नुकसान भी हैं।
<laughs> हाँ,
जिस तरह मैं गांव में होता हूँ तो साथ जो हमारे हमसाए हैं वो हमसे तंग रहते थे, उनकी दीवारें छोटी थी,
क्योंकि गांव में अक्सर दीवारें छोटी होती हैं तो आप देख सकते हो, मतलब झांक सकते हैं ना हम लोग।
दीवारें छोटी तो देख <laughs> असल में एक बंदे का माइंड इस तरह जा, जा रहे होते हैं तो इधर उधर देखने की आदत है। तो मैं जाता था नमाज़ पढ़ने या वैसे अपने ज़मीनों पे जा रहा हूँ तो जाता था, तो उनकी दीवार छोटी थी, जैसे ही इस तरफ देखना तो सारा कुछ घर में जो बन रहा है तो
हाँ हाँ। कभी लंबे कद की वजह से किसी से मार तो नहीं पड़ी थी, टांग झांग जैसे आप अभी बता रहे हैं?
<laughs> नहीं मारनी पड़ी। लेकिन मेरा दोस्त है, एक दिन वो आया, कहता Irfan भाई आपने हमारा बहुत ज़्यादा खर्चा करवा दिया। मैं देखूँ यार मैं कोई इस तरह का काम भी नहीं किया, खर्चा क्या मैंने करवा दिया। मैंने कहा यार कोई वजह बताओ किस वजह से आपका इतना मतलब खर्चा। कहते यार Irfan भाई आप यहाँ से गुजरते थे, हमारी दीवार छोटी तो आप ऊपर से देखते तो घर वालों का इसको ऊपर करवाएं तो वो हमें एक्स्ट्रा खर्चा पड़ गया आपकी वजह से, आपकी Height की लंबी होने की वजह से।
अच्छा, लंबे कद की वजह से कभी आपने किसी को मारा या ऐसे कोई फ़ायदा हुआ आपको लड़ाई में?
नहीं असल में नहीं, लड़ाई आज तक मेरी किसी से नहीं हुई। तो बल्कि यहाँ तक कि Cricket में भी मुझे मिसबा भाई जब कप्तान थे तो कहते थे यार उसकी आंखों में आंखें जाके डाला डाला करो बैट्समैन की, तो उसमें थोड़ी मतलब कि आपके जो दहशत है वो देख के ज़रा इधर उधर हो जाए।
<laughs>
तो उसके बाद मैंने मिसबा भाई को कहना, मिसबा भाई उस टाइम बंदा अगले बंदे को खींचता जब वो आंखों में आंखें डाल रहा, मैं मैं उनकी तरफ देखता हूँ वो दूसरी तरफ देख रहे होते हैं, तो मैं फिर क्या कर सकता हूँ। तो जितने भी बैट्समैन मैंने देखे हैं थोड़े मुझसे डरते थे, क्योंकि नॉर्मल Height वाले और दूसरी मेरी Height के Bowler को खेलने में थोड़ी उनको मुश्किल होती थी, तो जिसकी वजह से वो ज़्यादा मेरे साथ पंगा शंगा नहीं लेते थे।
पंगा।
<laughs>
<laughs> वैसे ये फ़ायदा हो गया आपको।
हाँ जी।
अच्छा, एक और बात अ, मुझे ये सवाल बताइएगा कि जब आपके बड़े भाई की डेथ हुई थी तो आपने सोचा था कि अ, मैच से, Cricket से आप ब- अ, पीछे हट जाएं, आप नहीं खेलेंगे, तो अब दोबारा से अब फिर हैं Cricket में, तो इसका क्या है? मुझे थोड़ा सा इसका भी बारे में बारे में बता दें।
नहीं असल में पिछले तीन साल में मेरे पे ये कोई अल्लाह ताला की तरफ से कोई बेहतरी थी इस टाइम में। मेरे अम्मी अब्बू की थोड़ी देर में डेथ होगी तीन चार माह में, उसके बाद एक साल के बाद भाई की डेथ होगी, तो काफ़ी मैं टेंशन में रहा हूँ। लेकिन उसमें मैंने ये नहीं कहा कि मतलब मैं घर बैठ जाऊँ, लेकिन वो अल्लाह ताला की करनी थी, उसको समझ के फिर मैंने और ज़्यादा एक्स्ट्रा मेहनत की। तीन साल मैं टीम से बाहर रहा हूँ, उसमें मैंने काफ़ी लीगें भी खेली हैं, बहुत सारी चीज़ें सीखने का मौका मिला है। तो फिर उसके बाद बास्केटबॉल की मुझे ऑफ़र आई थी यूएसए से, तो वहाँ पे मैं गया था लेकिन खेला नहीं था। उनसे मैंने थोड़ी बहुत ही जो ट्रेनिंग होती है, क्योंकि उधर बहुत ज़्यादा लंबी Height वाले बास्केटबॉल खेल रहे होते हैं, तो वो चीज़ें मैंने सीखी, उस चीज़ को मैं साथ लेके चला। तो अपना एक जो पैशन था अंदर के मैंने पाकिस्तान टीम में कम बैक करना है और मेहनत करनी है, तो उसी पे मैं अपनी मेहनत करता रहा, तो अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे कम बैक कराने की तौफीक दी।
ठीक है। अच्छा, कोई ऐसा नाम जिसने अभी तक आपको सपोर्ट जो कर रहा है और शुरू से लेके अभी तक आपको सपोर्ट किया है, कोई ऐसा दोस्त होगा या कोई फैमिली मेम्बर होगा आपका?
नहीं, फैमिली में तो सब सपोर्ट कर रहे थे, क्योंकि मैं घर में छोटा होने की वजह से सबका लाडला था, क्योंकि ये आपको डोंट
लाड में इंसान बिगड़ भी जाता है, कोई दोस्त ऐसा बता दें जिसने आपको बहुत सपोर्ट किया हो।
वही ना, मैं दोस्त मेरा थे, हाँ जी हाँ, गग्गो मंडी के थे नदीम इकबाल और जो शफ़क़त ज़हूर अल्लाह जन्नत नसीब करे, उन्होंने मुझे शुरू में बहुत ज़्यादा एफर्ट की थी। मुझे ये समझे मैं ड्यूटी पे होता था, वो मुझे वहाँ से लेके आते थे, यार तुम किधर बारह पंद्रह सौ की नौकरी कर रहे हो, आपने तो बहुत ज़्यादा पैसे कमाने हैं, तुमने पाकिस्तान के स्टार बनना है, ये वो चीज़ें उस टाइम मुझे समझ नहीं आ रही थी।
मतलब उनकी वो बातें पूरी हो रही हैं कि आप पाकिस्तान के स्टार भी बन गए हैं और काफ़ी ज़्यादा फेम भी आपने लिया है।
जी जी, यही बात है। अब कभी भी कहीं बैठता हूँ तो मैं कभी उनको याद करता हूँ, तो उनकी जो बातें होती थी, अभी हर चीज़ वही चीज़ जो वो कह रहे थे वो सेम टू सेम हो रही है। तो मुझे उनकी फैमिली के साथ मैं अटैच हूँ काफ़ी, तो लेकिन उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है शफ़क़त ज़हूर ने।
अच्छा, जो नए प्लेयर्स आ रहे हैं उनके लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे, कोई टिप्स देना चाहेंगे कि आप ऐसे नहीं बैटिंग करें या बॉलिंग में आप, क्योंकि आप Fast Bowler हैं तो बॉलिंग में उनको कोई ट्रिक्स बता दें, कोई ट्रिप बता दें उनको।
नहीं, टिप्स तो आप जब नेट पे होते हैं उस टाइम बता सकते हैं, तो लेकिन आपका जब भी आप कहीं ग्राउंड में जाते हैं, मेरी सबसे पहले यही बात होती है कि आप कुछ ना कुछ सीखने के लिए जाएं। आप दो घंटे बॉलिंग करें, एक घंटा करें, लेकिन उसमें आपको कुछ ना कुछ माइंड में हो कि यार आज मैंने ये सीख के जाना है, ये मैंने चीज़ अपनी बेहतर करनी है। ये नहीं मतलब आप सुबह से आए शाम को ग्राउंड से जा रहे हैं तो आपको पता ही नहीं है आप किस तरफ जा रहे हैं। तो ये अपना कोई ना कोई एम रोज़ाना जब जाएँ, कहीं मैंने फील्डिंग में आज इम्प्रूवमेंट लेके आनी है, आज मैंने बॉलिंग में लेके आनी है। तो जो सबसे बड़ा जो जिस चीज़ पे मैं बिलीव रखता हूँ, अगर आप अपने बड़ों की इज़्ज़त करते हैं, अपने कोचेज़ की, दूसरों की, और आपकी नीयत साफ़ है और आपकी मेहनत जो सही जगह पे और अपनी ऑनेस्टी के साथ आप कर रहे हैं सारा कुछ, तो अल्लाह ताला उस चीज़ का आपको फल लाज़मन देता है।
बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, कोई यंगस्टर के लिए मैसेज देना चाहेंगे आप?
सब के लिए यही है कि जितने भी आपने कोचेज़ हैं उनकी इज़्ज़त करें और दूसरा ग्राउंड में जाते हैं तो अपनी मेहनत करें। तो मेहनत एक चीज़ ऐसी है कि कहीं ना कहीं आपको लाज़मन उसका क्या कहते हैं पे बैक मिलता है उसका। तो हमें मुसलमान होने की वजह से हमारा बिलीव भी है, अगर आप सच्ची नीयत से मेहनत करते हैं तो अल्लाह ताला उस चीज़ का फल देता है। उनको यही है कि मतलब दूसरों के लिए अच्छा सोचें और अगर आप किसी भी शोबे में आए इतनी मेहनत करें कि पाकिस्तान के लिए और अपने लिए कुछ ना कुछ अच्छा कर सकें।
अच्छा, एक और आखिरी सवाल मेरे जहन में आया है, वो ये है कि आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं आगे, थोड़ा वो भी बता दें हमें ताकि व्यूवर्स को थोड़ा पता चल सके।
फ्यूचर अभी अभी मैं अपनी फ़िटनेस पे काफ़ी वर्क किया है और मेन तो जो आपका प्लान होता है आपकी फ़िटनेस के साथ होता है कि लंबी Height के होने की वजह से मुझे काफ़ी मुश्किलात होती रहती हैं, फ़िटनेस इशू रहते थे पहले, तो उन पे मैंने काफ़ी वर्क किया। अभी भी कैंप लगा हुआ है, उस कैंप में हूँ मैं साथ ही।
इस्लामाबाद में जो आपका एक कैंप लगा हुआ है?
नहीं, इधर Lahore एन सी ए अकेडमी में लगा हुआ है, तो उधर अपनी ट्रेनिंग शेनिंग कर रहा हूँ।
ओके, ठीक हो गया।
तो अभी एम यही है कि जितनी मेरी Cricket रहती है उसमें इतना अच्छा कर दूँ कि पाकिस्तान में, और जो मैं पाकिस्तान को अभी तक नहीं दे सका, जिस तरह आगे वर्ल्ड कप आ रहा है टी ट्वेंटी।
वो भी कह रहे हैं कि आपको वर्ल्ड कप में भी आपको पार्टिसिपेट करने का मौका दिया जाएगा, Pakistani Cricket टीम में भी, तो कितने परसेंट चांसेस हैं आपको क्या लगता है?
हाँ जी। नहीं, उसमें आप पहले नहीं किसी को हाँ, बता सकते अपना कि मैं वाकई वर्ल्ड कप खेलूँ, क्योंकि आप अपनी फ़िटनेस और अपनी परफॉर्मेंस को कैरी करना होता है। कहीं भी जाएं आपकी फ़िटनेस नहीं है, आपकी परफॉर्मेंस नहीं है, आप भी आपको कोई टीम में नहीं रखेगा। तो वर्क करूँगा अपनी फ़िटनेस पे और जो जहाँ भी मैं Cricket खेलूँ उसमें परफॉर्मेंस इस तरह की हो कि मैं इंशाल्लाह पाकिस्तान के लिए ख्वाहिश एरिया के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो आगे जा रहा है मेरी वजह से पाकिस्तान टीम को जो फ़ायदा हो सकता है अपनी तरफ से करूँ।
Thank you so much Irfan, आपने हमें अपना टाइम दिया और हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। Thank you so much.
Thank you, thank you.
तो नाजरीन, आज हमने आपको मिलवाया Fast Bowler Muhammad Irfan से। तो अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें दीजिएगा इजाज़त। अगले प्रोग्राम में हाजिर होंगे एक नए मेहमान के साथ। अल्लाह निगहबान।